स्वागत है आपका एवन नियूस टीवी में और मैं हूँ मेगा उत्तर प्रिदेश के मौजिले में सर्यू नदी के पुल के नीचे से 30 किलो चांदी का शिवलिंग मिला है जुसके बाद से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया शिवलिंग को पुलिस स्टेशन ले जाया गया जोहां पर लोगों ने आकर शिवलिंग के दर्शन करने का मन बना लिया और पूरे पुलिस स्टेशन को घेर लिया सावन के महीने में शिवलिंग का मिलना लोग चमतकार मान रहे हैं एसके बाद आचार्य उसे मंदिर में ले आया और उसका पुद्राभिशेक किया चांदी के शिवलिंग मिलने की सूचना पर पुलिस शिवलिंग को ठाने ले आई आपको बताएं दोहरी घाट कस्बा निवासी राम मिलन नुशाद बीदेश अनिवार सुभा नदी में नहारा था वो पूजा पात्र को धुने के लिए जैसे ही नदी में गया उसे रेत में कुछ दिखाई दिया जब उसने वहां खोदा तो उसे वहां पर चौंदी का शिवलिंग दिखाई दिया